हेलो स्टूडेंट, आज की क्लास में हम क्या पढ़ने वाले हैं, एक न्यू चैप्टर company law का, that is incorporation of company. अब सर जैसे आप पीछे देख ही रहे हैं कि फॉर्मेशन या फिर इनकॉर्पोरेशन ऑफ कंपनी का क्या मतलब होता है, पहले हम बेसिक चीजें समझ लेते हैं, उसके बाद हम इसके थ्योरी पढ़ने आएंगे। सर इनकॉर्पोरेशन का मतलब क्या होता है? बेसिकली इनकॉर्पोरेशन का मतलब होता है बनना। अब हम एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, सारी चीजें एग्जाम्पल से समझेंगे तो बेटर रहेगा। सर एग्जाम्पल से मतलब, चलिए आइए मान लेते हैं कि आप एक पर्सन हो जो कि अभी सोच रहा है, माइंड में उसके आइडिया है। आप एक ऐसे व्यक्ति हो जो कि आपके माइंड में एक ख्याल आ रहा है कि क्यों ना एक बिजनेस स्टार्ट किया जाए, क्यों ना एक अपना कंपनी बनाया जाए। तो आपके माइंड में जस्ट एक क्वेश्चन मार्क आया कि आपको कुछ करना है और आपने इसको करने के लिए एक अपना बिजनेस स्टार्ट करना है आपको। सर क्या स्टार्ट करना है आपको? आपको एक बिजनेस स्टार्ट करना है सर, आपको एक बिजनेस स्टार्ट करने का आपने सोचा है। तो चलिए सर आपका एक बिजनेस बना देते हैं। ये आपने एक अपना बिजनेस सोचा, ठीक है, और जो आपने ये बिजनेस सोचा है इसका नाम भी सोचा होगा। क्यों आपने इसका सोच लिया, सपोज करो एस के डी लिमिटेड नाम। आपके दिमाग में एक ख्याल आया, सिंपल सी बात है, बहुत बेसिक तरीके से सोचो। आपके माइंड में एक क्वेश्चन आया कि चलो हम क्यों ना एक बिजनेस को स्टार्ट करें, और आप बिजनेस स्टार्ट को करने लगे तो आप जो हो ना इस कंपनी के बोले जाओगे सर आप हो promoter, यानी जो कंपनी को बनाता है, कंपनी का जो जन्मदाता है, कंपनी को फॉर्मेशन करता है, that is called promoter. और नॉर्मल साधारण लैंग्वेज में हम बोल सकते हैं आप इस कंपनी के होगे ऑनर, एक तरीके से समझने के लिए। अब आपने क्या डिसाइड किया, आपने कंपनी सोचा कि हम बनाएंगे एस के डी लिमिटेड। तो जो एस के डी लिमिटेड वर्ड या फिर प्राइवेट लिमिटेड वर्ड लगाने के लिए आप ऐसे साधारण तरीके से नहीं लगा सकते, आपको कुछ इंफॉर्मेशन और कुछ चीजें करनी पड़ेगी। जैसे सर सबसे पहले आपको अपने बिजनेस को रजिस्ट्रेशन कराना होगा।
सर कहां रजिस्ट्रेशन कराएंगे? रजिस्ट्रेशन आपको करवाना पड़ेगा आपको आपके बिजनेस का आरओसी में, यानी रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी में। जो हमारा चैप्टर था, जो वर्क होता है एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क किसका, कंपनी का, उसमें आपको बताया था रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी क्या है, रीजनल डायरेक्टर क्या है, इस तरीके से। आरओसी में जैसे जाओगे तो आरओसी बोलेंगे आपने कुछ नाम सोचा है? आप बोलोगे सर हाँ या ना। अगर आपने नाम सोचा है तो नाम उसको बताना पड़ेगा, और ये जो नेम होना चाहिए अनडिजायरेबल नहीं होना चाहिए। सर अनडिजायरेबल का मतलब क्या है? किसी से मिलता जुलता सिमिलर नाम नहीं होना चाहिए। उसके बाद आरओसी आपसे डिमांड करेगा कि जाओ कंपनी के डॉक्यूमेंट ले आओ, कंपनी का नेम, कंपनी का एड्रेस, कंपनी का ऑब्जेक्ट, कंपनी में कितने कैपिटल होंगे, कंपनी में कितने लाइबिलिटी होंगे, कंपनी में कौन-कौन मेंबर होगा। ये छह बातें आप एक डॉक्यूमेंट पे लिख के लिए आओ। कौन कहेगा सर ये? आरओसी डिमांड करेगा। और इन्हीं डॉक्यूमेंट को बोलते हैं एमओए, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन। और एक और डॉक्यूमेंट मांग लेगा ये क्या? एओए। इसके ऊपर पूरा चैप्टर है, दोनों वहां पे सीखेंगे। यानी सर आपके माइंड में एक आइडिया आया कि आपको एक कंपनी बनाना है, तो आप बन गए promoter, और आपने कंपनी बनाना है यानी रजिस्ट्रेशन कराने के लिए या तो आप लिमिटेड वर्ड या प्राइवेट लिमिटेड वर्ड लगाने के लिए आपको जाना पड़ेगा company law में रजिस्ट्रेशन कराने के लिए आरओसी के पास। आरओसी आपका नाम पूछेगा, नाम पूछने के बाद कम आरओसी आपको बता देगा कि आप कुछ डॉक्यूमेंट ले आइए, that is MOA और एओए। ये डॉक्यूमेंट आपके बस की नहीं है बनाना, आप अपने पास किसी चार्टेड अकाउंटेंट को बुलाओगे, किसी लॉयर को बुलाओगे जिसको इसकी जानकारी है, वो ये डॉक्यूमेंट बना देगा। ये डॉक्यूमेंट बनाते ही आप क्या करोगे, आरओसी के पास जमा करा दोगे। यानी जैसे ही आपका डॉक्यूमेंट बन गया, कौन सा डॉक्यूमेंट बन गया सर? एमओए बन गया, और क्या बन गया सर? एओए बन गया, पूरा डॉक्यूमेंट बन गया। और ये बनाया किसने? किसी चार्टेड अकाउंटेंट ने। जैसे ही ये आपका डॉक्यूमेंट बन गया, आप जाके सीधा आरओसी के पास डिपॉजिट करा दोगे। आरओसी के पास डिपॉजिट कराने के बाद आरओसी इसको चेक करेगा सम टाइम तक। जब इनका चेक हो जाएगा तो आरओसी बोलेगा चलो ठीक है सर, आपको हम दे देते हैं सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट दे देते हैं। किस चीज का सर्टिफिकेट? आपकी कंपनी लो बन गई, इनकॉर्पोरेशन। आपको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, अभी बिजनेस चलाने का इंफॉर्मेशन नहीं मिला, सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन मिल गया, आपकी कंपनी रजिस्टर हो सकती है और हो चुकी है।
इसके बाद आपको सर्टिफिकेट ऑफ कमेंसमेंट लेना पड़ेगा लिमिटेड कंपनी के केस में। सर्टिफिकेट ऑफ कमेंसमेंट क्या होता है सर? आपको सारे डॉक्यूमेंट पूरे फिर से डिपॉजिट करने पड़ेंगे आरओसी के पास। क्या क्या सर? आपका कितने शेयर्स कैपिटल हो गए, आपके क्या एड्रेस है एग्जैक्ट, और भी जो डॉक्यूमेंट प्रिस्क्राइब जो लॉ में मेंशन है वो फिर से जमा करोगे। जमा करने के बाद फिर आरओसी आपको एक इंफॉर्मेशन देगा, that is आपको बिजनेस कमेंसमेंट का, बिजनेस कमेंसमेंट का, यानी अब अपना बिजनेस चला लो। क्योंकि जैसे ही इनकॉर्पोरेशन मिलेगा आप अपना कंपनी के बोर्ड, सारी चीजें, जीएसटी नंबर या फिर आपका कंपनी का लेटर हेड, वो सारे चीजें प्रूफ जमा करोगे। किसके पास जाके आप? आरओसी के पास। फिर बोलेगा चलो सारी प्रूफ भी आपने जमा कर दिया, अब आप क्या कर सकते हो, अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो। तो ये पूरा प्रोसेस है। प्रोसेस क्या है फटाफट से, जो व्यक्ति माइंड में आइडिया सोचता है उसको क्या बोला जाता है? promoter. और आप अपनी कंपनी को रजिस्ट्रेशन कराने के लिए कहां जाओगे? आरओसी। आरओसी आपके पास जाने के बाद आपको क्या करना होगा? नेम बताना पड़ेगा। नेम के साथ साथ आपको कुछ डॉक्यूमेंट मांगेगा, वो डॉक्यूमेंट आप किसके बनवा लोगे? किसी चार्टेड अकाउंटेंट, लॉयर या सीएस कंपनी सेक्रेटरी, कोई भी मे बी जो भी अवेलेबल है उससे बनवा लोगे। वो डॉक्यूमेंट जमा करवा दोगे किसके पास? आरओसी। आरओसी कुछ दिनों के बाद आपको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन दे देगा। उसके बाद फिर आपको आरओसी को दोबारा से कुछ डॉक्यूमेंट देना है कि आपने अपना नाम, एड्रेस, जीएसटी नंबर वगैरह सब ले लिया है, अब हम बिजनेस शुरू कर दें। अब फिर आरओसी चेक करके आपको बोलेगा हाँ ठीक है, अपना आप बिजनेस को शुरू कर सकते हैं। तो ये सारा प्रोसीजर है। अब हमें पढ़ना है क्या है सर, बिजनेस कैसे रजिस्ट्रेशन होते हैं, रजिस्ट्रेशन के क्या स्टेप्स हैं, promoter कौन है, promoter के क्या लाइबिलिटी है, promoter के क्या पावर्स हैं, ये भी पढ़ना पड़ेगा। और साथ के साथ हमें कुछ मिसलेनियस और भी वर्ड पढ़ेंगे, प्री इनकॉर्पोरेशन कॉन्ट्रैक्ट या प्रिलिमिनरी आपका प्रोविजनल कॉन्ट्रैक्ट के नाम से जाना जाएगा। ठीक है, तो चलिए सर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले प्रमोशन। प्रमोशन मतलब एक स्टार्टिंग है और promoter की बात करेंगे। जब प्रमोशन हो रहा है तो हम किसकी बात कर रहे हैं सर? promoter की बात कर रहे हैं। थोड़ा इसका थिकनेस बढ़ा लेते हैं, है ना। किसकी बात कर रहे हैं सर? promoter की बात कर रहे हैं। Who is the promoter? Promoter कौन है अभी बताया, जिसके दिमाग में आइडिया आता है। कहता है पर्सन और फर्म, या कोई पर्सन हो सकता है या कोई फर्म हो सकता है या गवर्नमेंट, कोई भी कंपनी बनाए वो हो सकता है, जिसके दिमाग में, जिसके दिमाग में कंसीव, कंसीव मतलब एक आइडिया आया हो, एक ख्याल आया हो, conceive the idea starting a business, business start करने का या प्लान टू फॉर्मेशन या फिर बनाने का भी आइडिया चल ही रहा है, उसको क्या बोलेंगे सर? उसी को बोलेंगे promoter. और यही प्रोसीजर जो चल रहा है इसी को बोला जाएगा प्रमोशन। इसी प्रोसीजर को क्या बोला जाएगा sir? Promotion. Company and actually bring into existence, और इसके बाद कंपनी एग्जिस्टेंस में आ ही जाएगी आपको अगर दिमाग में ख्याल आ रहा है तो। promoter समझ में आया। इसके बाद सर फंक्शन, promoter के फंक्शन। promoter का मैंने देखो एक यहाँ पे बड़ा अच्छा सा एग्जांपल कह लो, कुछ भी कह लो, धीरूभाई अंबानी, ये कौन है साहब?
धीरूभाई अंबानी रिलायंस कंपनी के फाउंडर। धीरूभाई अंबानी ने क्या-क्या फंक्शन थे, क्या-क्या काम किया था उसके, मतलब रिलायंस लिमिटेड बनाने से पहले क्या-क्या काम किया था। सबसे पहले उन्होंने सोचा होगा आइडिया, उसके बाद उस आइडिया को एग्जीक्यूट करने के लिए कुछ स्टेप्स लिए होंगे, उसके बाद फिर और धीरे-धीरे प्रोसेस हुआ होगा। तो क्या-क्या फंक्शन हो सकता है? सबसे पहले आपके माइंड में क्या हुआ होगा sir, conceive idea starting a business, यानी धीरूभाई अंबानी सोच रहे हैं सर एक आइडिया आ गया बिजनेस, ये क्या है आपका, ये आपका एक फंक्शन है, promoter का फंक्शन है, ये आपका फॉर्मेशन का फंक्शन है, ये किसका, फंक्शन ऑफ promoter. ठीक है सर, अंडरस्टैंड करा उन्होंने डिटेल टेक्निकल इकोनॉमिक और कमर्शियल, मतलब पूरे बिजनेस के एनवायरनमेंट। मैंने बिजनेस करना तो है और साथ के साथ मैंने क्या समझा सर, बिजनेस के सारे एनवायरनमेंट समझ लिए। इसके बाद क्या करा, to collect the request number of, अगर प्राइवेट कंपनी है तो दो मेंबर और पब्लिक कंपनी है तो सात मेंबर का इंतजाम कर लिया। सबसे पहले आइडिया आया चल कंपनी बनाएंगे, उसके बाद उसने वहां के एनवायरनमेंट को समझा, चल ठीक है ऐसा होगा। उसके बाद भैया आप कंपनी बनाना है तो ले आओ, प्राइवेट के लिए कितने होने चाहिए, दो और मिनिमम, और पब्लिक के लिए कितने, सात मेंबर का इंतजाम कर लो। To decide following the nature of the company, located, registered office कहां होगा, कैपिटल कितना होगा, अंडरराइटर कौन होगा, ब्रोकर कौन होगा, कैपिटल इशू कैसे किएंगे, इन सभी चीजों को उन्होंने अच्छे से समझा। तो कौन समझ रहा है सर ये? सर ये धीरूभाई अंबानी समझ रहे हैं। और धीरूभाई अंबानी कौन है? promoter. तो promoter क्या-क्या काम कर सकता है, यही तो पूछा गया है क्वेश्चन में। आगे, to arrange the preparation of prospectus. Prospectus क्या होता है कि जब कंपनी अपने शेयर्स इशू करती है तो आप लोगों को प्रोस्पेक्टस इशू किया जाता है, आगे हम पढ़ेंगे चैप्टर में, यानी अपनी कंपनी के बारे में कि मैं अपनी कंपनी का शेयर इशू कर रहा हूं, एक एप्लीकेशन या फिर एक पैम्पलेट टाइप का आपको दे दिया जाए, that is prospectus. तो प्रोस्पेक्टस भी कौन बनाएगा सर? धीरूभाई अंबानी बनाएंगे। प्रोस्पेक्टस एडवर्टीजमेंट कहां कहां देना है, किस किस को बताना है। To pay preliminary expense. Preliminary expense वो एक्सपेंस होता है कंपनी अभी बना नहीं, अभी आइडिया चल रहा है, लेकिन अभी ये सारे खर्चे होने चालू हो जाते हैं, preliminary expense. Arrange fund required etcetera company. तो भैया कितने promoter के काम हो गए? एक काम, दो काम, फटाफट मेरे साथ बोलिएगा, तीन, चार काम, पांच, छह, सात। तो पहला काम क्या था, फटाफट मेरे साथ बोलिए, कंसीव द आइडिया. पहला काम क्या, आइडिया सोचा। उसके बाद इकोनॉमिक देखा कि भाई वहां पे काम हो सकता है नहीं हो सकता। उसके बाद बंदे अरेंज कर लिए, दो या फिर सात एज पर रिक्वायरमेंट। इसके बाद क्या करा इन्होंने, किस लोकेशन पे होगा, कौन हमारा अंडरराइटर होगा, कौन ब्रोकर होगा, ये सभी का इंतजाम कर लिया, सोच लिया, पहले थिंक कर लिया, काम अभी स्टार्ट नहीं हुआ, सारी चीजें डिसाइडेड हो गई। उसके बाद प्रोस्पेक्टस लिख लिए, भैया आप शेयर्स को इशू कर देंगे। इसके बाद प्रिलिमिनरी एक्सपेंस, छोटे मोटे खर्चे सबको अरेंज करना चालू कर दिया, दैट इज प्रिलिमिनरी एक्सपेंस. उसके बाद क्या करा इसने, फंड, कितना पैसा चाहिए हमें कंपनी को स्टार्ट करने के लिए, उसका अरेंजमेंट करने लग गए। तो टोटल मैंने कितने पॉइंट बता दिए, सात। सेम एज इट इज आपको एग्जाम में लिख के आने हैं, फुल मार्क्स आपको मिल जाएंगे। इंपॉर्टेंट है फंक्शन ऑफ promoter. फिर से मेरे साथ बोलिए, Number one idea, number two आपका number two, number one idea, number two आपका वहां का क-, अ, देखना है कि इकोनॉमिकल और कमर्शियल सारे डिटेल टेक्निकल एनालिसिस करेंगे, पर्सन को बुला लेंगे। इसके बाद सर हम अंडरराइटर कौन होगा ये देख लेंगे, सर प्रिलिमिनरी एक्सपेंस करेंगे, फंड का अरेंजमेंट करेंगे, साथ के साथ एडवर्टीजमेंट प्रोस्पेक्टस वगैरह करेंगे। पॉइंट को आप आगे पीछे कर सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये क्या था हमारा सर, फंक्शन ऑफ promoter. चलिए सर, सर ड्यूटी, ड्यूटी साहब आप कंपनी बना रहे हो और आपको एक उपाधि दिया जा रहा है सेपरेट लीगल एंटिटी का, आपका बेनिफिट होगा अंबानी जी। अच्छा आपका बेनिफिट होगा तो अंबानी जी आपका बेनिफिट होगा, कंपनी अलग है और आप अलग हो, तो आपकी ड्यूटी भी बनती है कंपनी के लिए कि ये ये काम मत करिएगा। अगर ऐसा काम करेंगे तो माना जाएगा आप कंपनी के साथ फ्रॉड कर रहे हो, क्योंकि कंपनी अलग है और आप अलग हो। तो बोला गया not to make secret profit. Sir ये सीक्रेट प्रॉफिट क्या होता है? सीक्रेट प्रॉफिट मान लेते हैं कि अंबानी जी ने, धीरू भाई अंबानी ने क्या करा, एक लैंड खरीदा और लैंड खरीदा मान लेते हैं अपने फ्रेंड से, और इसके फ्रेंड को पता था लैंड की कीमत पांच करोड़ है और इन्होंने बोला कि मुझे दे दे तू छह करोड़ में। एक करोड़ रुपए धीरू भाई अंबानी ने अपने पॉकेट में रख लिए और कंपनी से रिकवर कर लिए पूरे छह करोड़, क्योंकि कंपनी अलग ऑनर अलग, तो इसे कहा जाएगा इन्होंने एक लाख रुपए का प्रॉफिट कमा लिया। दैट इज सीक्रेट प्रॉफिट, जो कि आपको नहीं करना, ये आपकी ड्यूटी बनती है। आपको disclosure of the material facts, जो जो जानकारी है सच्ची जानकारी, क्योंकि प्रोस्पेक्टस वगैरह इशू करोगे तो जो जानकारी आपकी बिल्कुल ओरिजिनल जेन्युइन जानकारी है सिर्फ उसी के बारे में आपको बताना है अपने शेयर्स जिसको आप दोगे। मान लेते हैं मैंने लिखा कि मेरी कंपनी जो है स्टील के काम में आएगी प्रोस्पेक्टस में, और बाद में पता चला भाई मेरी कंपनी स्टील के काम के नहीं रबड़ फैक्ट्री के काम में आ रही है, तो शेयर होल्डर बोलेंगे भैया हमारे साथ धोखा किया गया, हमारे सारे पैसे और फाइन भी साथ दिया जाए। तो ये क्या था सर, promoter की ड्यूटी। लाइबिलिटी क्या क्या है, लाइबिलिटी ऑफ promoter, जो सीक्रेट प्रॉफिट है उससे related liability, non adoption preliminary contract है तो उससे रिलेटेड लाइबिलिटी, यानी सीक्रेट प्रॉफिट जो भी कमाएगा उसकी भरपाई सब इसको करना पड़ेगा। अगर ऐसा कोई आपने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया है जो कि कंपनी के फेवर में नहीं था, उसकी भी भरपाई आपको करोगे। Non adoption of the preliminary contract, अभी हम थोड़ी देर बाद देखेंगे प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है। Fraud in promotion of the company, अगर कंपनी के बनाने में कोई फ्रॉड हुआ तो सर आपकी लाइबिलिटी, आप जिम्मेदार है, कंपनी जिम्मेदार नहीं है।
ओमिशन अगर कोई प्रोस्पेक्टस में मिलता है, आपने कुछ चीजें लिखना भूल गए प्रोस्पेक्टस के अंदर और शेयर होल्डर ने उसी फेथ पे इसे खरीद लिया आपके कंपनी के शेयर को, तो promoter जी धीरूभाई अंबानी आप उसके जिम्मेदार हो कि आपको उस सभी शेयर होल्डर के पैसे विद इंटरेस्ट पेनल्टी के साथ रिटर्न करना होगा। Misappropriation in the prospectus, अगर प्रोस्पेक्टस के अंदर कोई भी आपने झूठी जानकारी दी और शेयर होल्डर को पता चल गया या आरओसी को पता चल गया या एनसीएलटी को पता चल गया, तो आपको पनिश किया जाएगा, कंपनी को नहीं, किसको किया जाएगा? आपको। promoter आपकी लाइबिलिटी है। रेम्यूनरेशन ऑफ promoter, promoter आपकी क्या रेम्यूनरेशन होगा वो सारी आपकी लाइबिलिटी बनती है। पहले बता दो कि आप कितनी सैलरी लोगे नहीं लोगे, क्या प्रिलिमिनरी। तो ये क्या था हमारा लाइबिलिटी ऑफ promoter. यहां तक आपको क्लियर हो गया, यहां तक सारा क्लियर है।